नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं acharyaaekdev। आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है आप लोग कुशल मंगल से होंगे, स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात कर रहे हैं, समय खराब चल रहा है, कब अच्छा होगा, इसी विषय पे हम चर्चा करेंगे। उससे पहले अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री राम जरूर कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने मित्रों को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्शक जुड़ सकें। इसी के साथ अब अपने विषय पे चलते हैं। कब समय मेरा अच्छा होगा? समय ग्रह जैसे जैसे गोचर करते हैं तो आप सोचते हैं मेरा समय भी कब अच्छा होगा। जीवन के कभी-कभी आपके ग्रहों की दशाएं अगर खराब या प्रतिकूल आ जाने पर समय खराब चलने लगता है, जिसे जीवन में दुख, असफलताओं, परेशानियों, झगड़े झंझट, केस मुकदमा, अगर आपके जन्म कुंडली में ग्रहों के दशा अंतर्दशा अगर खराब चल रहे हैं तो ये आपको परेशानी आएगा। परा-, परेशानियों से भर जाता है जब ये समय खराब रहता है। तो यदि ऐसा खराब ग्रह का दशाओं आने के आना जाने पर अगर खराब समय जाने लगता है तो और तब तक ऐसा समय चलता है जब खराब समय का ग्रह दशा आपके ऊपर चल चलती रहती है, तो ऐसी स्थिति में, उम, अब या तो खराब ग्रहों की दशाएं समाप्त होने पर समय जब अच्छा होने लगता है, जब आपके बुरे ग्रहों के दशा उसका खत्म होने वाला रहता है और शुभ ग्रहों के दशा अंतर्दशा जब शुरू होने वाला रहता है तो समय अच्छा हो जाता है।
और वह भी तब जब खराब ग्रहों की दशा समाप्त होने के बाद अगर अनुकूल शक्तिशाली ग्रह दशाएं आ रही हो तो तब सब तरह से समय आपको सुखद हो पाता है। बाकी अगर सम, समय लंबे समय तक खराब चल रहा है या लंबे समय तक समय खराब चलने के योग बने हुए हैं, तब केवल और केवल उपाय करने से समय जल्दी अच्छा हो पाएगा, परेशानियां और दुख समस्या आदि दूर हो पाएंगे। सब कुछ आपको उदाहरणों से मैं समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। अगर समय खराब चल रहा है तो सही कब तक होगा, यदि उदाहरण अनुसार अगर आपको बताएं तो कर्क लग्न, कर्क लग्न में माना किसी भी ग्रह की दशा अंतर्दशाएं शुरू हुई है, माना कैरियर रोजगार के स्वामी मंगल की महादशा में कर्क लग्नों में धन परिवार स्वामी सूर्य की अंतर्दशा शुरू हो गई है। अब मंगल सूर्य एक दूसरे से कुंडली में छठे और आठवें भाव की दूरी पर बैठे हैं। ऐसी स्थिति में यह समय खराब रहेगा। धन, परिवार, रोजगार और मानसिक शांति को लेकर अब यहाँ जब यह मंगल में सूर्य की दशा खत्म होगी और सूर्य के बाद जब चंद्र की अंतर्दशा समय रूप होगा और चंद्र अच्छी स्थिति में है, मंगल के अनुसार भी अच्छी स्थिति में अंतर्दशा के स्वामी चंद्र बैठा है, तब चंद्र अंतर्दशा <clears throat> लगते हैं। समय अनुकूल हो, होगा। बाकी इससे पहले समय ठीक हो जाए इसके लिए उपाय क-, करने से आपको राहत मिल पाएगी। अब मैं आपको दूसरा उदाहरण बताता हूँ। जैसे वृश्चिक लग्न में माना किसी ग्रह की महादशा चल रही हो, वह ग्रह दूषित या पीड़ित है। जैसे कि वृश्चिक लग्न में माना सूर्य और चंद्र की दशाएं चल रही है, तो सूर्य चंद्र को जो कि यहाँ कैरियर और रोजगार और भाग्य के स्वामी हैं, और सूर्य चंद्र और सूर्य चंद्र के भाव मतलब घर में भी राहु केतु से पीड़ित हो, यानी या तो राहु केतु बैठा हो या तो राहु केतु का दृष्टि हो, तो तब यहाँ सूर्य चंद्रमा जब तक दशाओं में चलते रहेंगे, कैरियर रोजगार में परेशानियां, भाग्य का साथ शून्य होकर परेशानियां इस तरह की बनी रहेगी। यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा उपाय करने और सूर्य चंद्रमा को बलवान करने से आपको परेशानी यहाँ खत्म होगी। बिना उपाय समस्या तब खत्म होगी जब इन ग्रहों की दशा खत्म होकर अच्छे शुभ फलों देने वाले ग्रहों की महादशा या अंतर्दशा आए शुरू होगी। उदाहरण के तौर पे तीसरा उदाहरण मैं दे रहा हूं, जैसे धनु लग्न और समय खराब चल रहा है, तब इसका कारण है कुंडली में चल रही खराब दशाएं। जैसे माना यहाँ पे सातवें भाव के स्वामी बुध की महादशा या अंतर्दशा चल रही है या चल रही हो, बुध के साथ राहु बैठा हो और सातवें भाव पर किसी भी किसी पाप ग्रहों की दृष्टि कुंडली में यहाँ हो हो और शुभ ग्रहों की दृष्टि भी हो, जिस वजह से जब यहाँ अब बुध जो की सातवें भाव विवाह भाव का स्वामी है और पीड़ित है, ऐसी स्थिति में बुध की दशा जब तक चलेगी वैवाहिक जीवन किसी न किसी कारण से अस्त व्यस्त परेशानियों वाला दु, दुखद बना रहेगा, क्योंकि सातवें भाव पर शुभ ग्रहों की दृष्टि भी भी ऊपर बताया हूँ है मैंने। इस कारण से जब बुध की दशा खत्म हो जाएगी तब यहाँ वैवाहिक जीवन में बनी जिस भी कारण से समस्या है वो खत्म हो पाएगी। बाकी उपाय करना यहाँ समस्याएं जल्दी खत्म करने और वैवाहिक जीवन ठीक रहने <clears throat> जीवन ठीक ठाक रहे, इसके लिए आप अपनी जन्म कुंडली कोई योग्य ज्योतिषाचार्य से आप दिखा लें, उनके परामर्श आप मानें और श्रद्धा विश्वास से आप उपाय करें, उपाय करें और उपाय करने से ही निवारण होगा। जिस तरह से उपाय क्या है, उपाय यही है, जिस तरह से आपका तबीयत खराब होता है तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो आप दवाई वगैरह खाते हैं तो आपका सेहत अच्छा हो जाता है। उसी तरह से ज्योतिष में भी वही ग्रह दशाओं के अनुसार से आप उपाय करने से आप अपनी समस्या से, से मुक्ति पाएंगे। कुंडली विश्लेषण और ज्योतिष संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या हेतु निवारण आमंत्रित रत्न, किसी रत्न को अगर आपको चाहिए तो आप हमारे यहाँ से असली रत्न और जो स्टोन, जो आप अंगूठी या पेंडल आप जो कि हर रत्न तब तक वो आलू के समान है जब तक वो दुकानों में लगी रहती है। जब उसका अनुष्ठान पूजा पाठ उजे किया हो तो वो सिद्ध हो जाए, उसकी पावर तब आ जा जाती है। जिस तरह से हम कोई गणपति हो, सरस्वती पूजा हो, किसी देवी देवता का हम मूर्ति जब हम बाजार से खरीदने जाते हैं तब तक मूर्ति वैसे ही रहते हैं। जब उनको घर पे हम पूजा पाठ स्थापना करते हैं तो उनका रौनक ही अलग हो जाता है। ठीक उसी तरह से रत्न या कोई ताबीज ये सब जो सिद्ध किया जाता है, जैसे गुरु पुखराज का, तो गुरु मंत्र से उसका जाप किया जाता है। हर रत्न का अलग-अलग उसका अनुष्ठान होता है, उसका जाप होता है। तो आज के डेट में एक आदमी एक स्टोन को अगर उसको अपने लिए किया जाए तो उसका बहुत खर्चा गिरेगा। जैसे किसी गुरु का ही मंत्र है तो सवा लाख मंत्र जाप करना पड़ता है, तो ये सब तो और महंगा पड़ जाएगा। तो अगर आपको चाहिए, आप लोगों के लिए सुविधा के लिए हम सब मिल कर के एक जगह जो हमारे जितने भी साथी हैं एक जगह बैठ के किसी तीर्थ स्थल पे जा कर के उसका अनुष्ठान करते हैं, सिद्ध करते हैं, फिर आप लोग को वो खर्चा से आप लोग मुक्ति पड़ जाते हैं। जैसे मान लिया आप एक पुखराज लेंगे, हम दस पाँच ले लेते हैं एक साथ, हम उसको पांचों को सिद्ध करते हैं एक साथ, तो वो खर्चा पांचों पर बैठ बैठाया जाता है। फिर जा कर के ये आपको सुविधा और सस्ता में मिल जाता है। इसी के साथ अगर आपको कोई अंगूठी लेना चाहते हैं, कोई पेंडल मंगाना चाहते हैं, किसी भी समस्या हेतु समाधान के लिए आप हमारे यहाँ संपर्क कर सकते हैं। कुंडली दिखाना, वास्तु विजिट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसी के साथ अपनी वाणी को यहीं भी विराम देता हूँ। आज का दिन आप सभी को मंगलमय हो। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, मस्त रहिए। चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और प्रेम से बोलिए राधे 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 राधे।